इस वीडियो में हम हाल ही में प्रस्तुत किये गए बजट 2023-24 पर चर्चा करेंगे अगर हम बजट की बात करें तो इसका सीधा सा अर्थिया होता है कि एक परिवार से लेकर किसी देश की सरकार के आय एवं व्यका लेखा जोखा वह अगर हम सरकार के संदर्व की बात करें तो परतेक वर्स फरवरी माहते पर्थमकारी दिवस में बजट को प्रस्तुत किया जाता है यह जो सब्द बजट है या एक परचलित शब्द है या सब्दावली है लेकिन अगर समधानिक रूम से हम बात करें तो समधान में बजट की बजाय वार्शिक, वित्ती, विवरण या सब्दावली दी गई है अब हमने अगर सम्मिधान की बात की कि जो बजट प्रतेक वर्स सरकार के द्वारा प्रस्तुत किया जाता है वह एक सम्मिधानिक विवस्ता है और समिधान के अनुछेद 112 के अंतरगत केंदर सरकार और 202 के अंतरगत राज्य सरकार परतेक वर्स बजट पेस करती है तो यहां जो हम चर्चा करने वाले वा संग सरकार के द्वारा जो बजट प्रस्तुत किया गया है बजट 2023-24 उस पर हम चर्चा करते हैं चर्चा को आगे बढ़ाते हैं सबसे पहले यहां पर हम बात करते हैं कि भारती अर्थवेस्था को एक मजबूत macro economy या व्रियत अर्थवेस्था को बनाने में आखिर वो कौन-कौन से मूल तत्व है जिनसे उनको मदद मिली है सबसे पहली बात यहां पर हम यह देख रहे हैं कि अगर हम अपनी अर्थवेस्था की बात करें और इसके growth rate की बात करें तो वह growth rate कितना है तो इस वर्स जो मौजदावित्ती वर्स चल रहा है वो 7% की दर की बात की जा रही है और इसमें सबसे ची बात यहां पर इया है कि यह जो growth rate है जितनी भी प्रमुख अर्थविवस्थाएं हैं उन सारी प्रमुख अर्थविवस्थाओं में से सबसे अधीक है उसके अलावा एक और महत्कुन बात यहां पर इया है कि fiscal consolidation मतलब राजकोसिय समेकन के अगर हम बात करें तो COVID महामारी के बाद जो आर्थिक मंदी आये थी या जो आर्थिक क्रियाकलाप में सुस्ती आये थी और उसका असर जो सरकार के राजकोसिय प्रबंधन पर पढ़ रहा था अब ऐसा लग रहा है कि राजकोसिय प्रबंधन मजबूत होता चला जा रहा है या राजकी समेकन मजबूत हो रहा है वह इसलिए क्योंकि जो राजकोसिय घाटा है बजट में यहां अनुमान लगाए गया है कि 2023-24 में इसके लगबख 6% के आसपास रहने की संभाबना है उसके बाद अगर हम बात करते हैं indirect tax GST की तो GST का मासिक राजस लगबख कितने के आसपास बना रहा है डेट लाग करोड रूपे के आसपास बना रहा या डेटा सकरात्मक है वह इसलिए क्योंकि GST एक indirect tax है और इसका मतलब यहां पर यह है कि COVID के बाद बाजार में मांग बढ़ रहे है इसलिए GST का सग्राफ बढ़ रहा है एक और महत्कुन बात वह किसे banking से समन देते बैंक के संदर में यह बात देखी जा रही है कि जो बैंक है उनका जो NPA है वह धीरे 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 क्या होता चला जा रहा है उसमें कमी आती चली जा रही है और बैंक के assets की जो quality है उसमें सुधार होता जा रहा है और यह बात देखी जा रही है कि सितंबर 2022 में जो NPA है वह 5% पर आया है फिर अगर हम आगे देखें कि हमारे पस कितना प्रयाप्त विदेसी मुद्रा भंडार है तो आंकडों के अमसार भारत के पास इतना विदेसी मुद्रा भंडार मौजूद है जिससे की 9 महेनों के आयात की विवस्था की जा सेके मतलब यह अच्छी इस्थिती में बताई जा लिए विदेसी मुद्रा भंडार की इस्थिती को और फिर एक और महत्पून बात यहां पर यह है कि Union Government के द्वारा जो expenditure होते हैं जैसे revenue expenditure और capital expenditure हम यहाँ पर किसकी बात करें है पूंजी गत्रिय की उसमें चार गुना की बढ़ोत्री हुई है और चार गुना की यह बढ़ोत्री यह तरसाती है कि सरकार के द्वारा जो रिन लिये गया है उस रिन का जो परयोग किया गया है वह पूंजी गत्र पर किया गया है पहले की तुलना में चार गुना जादा किया गया है इसका मतलब यह है कि उससे रिटर्ण वापस होना है यह इसी भी अर्थवेस्था के लिए एक अच्छा संकेत माना जाता है अब यहाँ पर देखिए कि जो बजट 2023-2024 यह जो प्रस्तुत किया गया उसमें साथ प्रात्मिक्ताइं दी गई है और इन साथ प्रात्मिक्ताओं के लिए एक नाम दिया गया वह है सब्तर्सी यह बात कही जाती है कि अम्रित काल के दोरान मतलब 2023-2027 तक के बीच यह जो 25 वर्ष की अबधी है इस 25 वर्ष की अबधी में भारती अर्थ विस्था को दिशा देने का जो काम करेंगे वो कौन करेंगे वो सब्तर्सी करेंगे वो सब्तर्सी आखिर है कौन-कौन पहला समाविसी विकास दूसरा आखरी व्यक्ति तक पहुँच तीसरा अब सनचना एवम निवेस चौथा शमता का विकास माचवाँ हरित विकास छठा युवा सक्ति और साथवाँ वित्ति चित यह हैं सब्तर्सी या साथ रिसी जो अम अमृत काल है उस अमृत काल के लिए आखिर क्या विजन है मतलब अगले 25 वर्स के लिए क्या विजन है तो देखिए सबसे पहली बात यह की जाती है कि ना केवल हम एक समाविसी अर्थविस्था बनाएंगे समाविसी अर्थविस्था का मतलब है कि जो आर्थी में समाज के परत्येक वर्ग की भागीदारी को सुनिश्चित करना उसके साथ ही साथ यहां पर यह है कि यह समाविसी अर्थविस्था क्या होगी ससक्त होगी मतलब यह कि हम अपनी अर्थविस्था को वैस्ट्रिक इस्तर पर मजबूती के साथ सामने रखेंगे और जो भी व भारत अभी डेमोग्राफिक डिविडेंट के फेस से चल रहा है मतलब जलसांकी की लाभांस किस्तिती में है इसका मतलब यहां पर यह है कि भारत में स्रमबल का हिस्सा अभी जादा है आसरी जनसंख्या के अनुपार में दूसरा अब यह युवावर्ग है इनके लिए क्य रूप है वह इस तरीके से कि हमारी जो आबादी है स्रमबल उसमें अगर हम देखें तो आबादी का एक अच्छा खासा हिस्सा अभी पूर्ण रूप से कुसल नहीं है मतलब और कुछ अर्द कुसल है और कुछ कुसल है तो रोजगार का ऐसा सुरूप देना जिसमें कि सब अके लिए रोजगार की अफसर मौजूद हो सके और फिर एक कि मैक्रो एकॉनोमिक जो हमारा इंवारमेंट है वह काफी मजबूत होना चाहिए इसका मतलब यहाँ पर है कि राजकोसी समिकन मतलब फिसकल कंसुलिडेशन मतलब सरकार के राजकोसी घाटे की इस्तिती होनी चाहिए मतलब यहाँ पर मुद्राइस्पिति नियंतरन होनी चाहिए जो 2-6% के बीच में है और तीसरी सबसे महत्पुनिया है कि जो व्यापार घाटा है वह व्यापार घाटा भी संतुलित इस्तिती में रहनी चाहिए अब यह अगर हम देखें इंडिया एट तक की यात्रा इसमें यह बात कही जा रही है कि चार ऐसे opportunities हैं चार ऐसे अफसर हैं जो बड़ा transforming हो सकते हैं रुपांतरकारी हो सकते हैं कैसे वो देखें पहली बात यहाँ पर यह हो रहे है कि महलाओं का आर्थिक सोशक्तिकरण वो कैसे तो यहाँ पर यह बात कही जा रही है कि national rural livelihood mission इसके अंतरगर 81 लाख जो self-help groups हैं उसमें बड़े उत्पादन उद्योमों में परवर्तित करना और वो जो उत्पादन में परवर्तित किया जाएगा इसमें समंदित कौन होंगी इसमें महिलाएं समंदित होगे मतलब यहाँ पर यह है कि महिला को एक बड़े जैसे योजना की बात की जारी है इसका क्या मतलब है इसका मतलब यहाँ पर यह है कि जैसे अभी हमने बात की कि हमारी आबादी में बहुत सारे ऐसे भी लोग मौजूद हैं या स्रंबल मौजूद हैं जिनके पास पारंपरिक ग्यान है पारंपरिक रूप से कारिगरी है औ कोसल प्रस्विक्षन दिया जाएगा और उनको नई नई जानकारी दी जाएगी ताकि पारंपरिक ज्यान तो रहे ही उसके अलावा समय के साथ जो उनकी कुसलता में तेजी आनी चाहिए वह कुसलता में तेजी भी आए ताकि इनकी उत्पादन और उत्पादक्ता दोनों करेंगी तो इसका मतलब है कि जो अर्थ वियुस्ता है उसके भी उत्पादन और उत्पादक्ता में बृद्धी होगे फिर आगे प्रेटन में अपार संभावनाओं का उप्योग करना है इसका मतलब यहां पर यह है कि कहीं न कहीं यह बात सही है कि अगर हम प्रेटन की बा तो केवल उस छेत्र में या उस इस्थल के आसपास रहने वाले लोगों को ही उससे फाइदा होगा जब कि इस देश में जिसे आनिकता में एकता की बात कही जाती है यह देश जो काफी विविद है यहाँ पर कई ऐसे प्राचीन इसमारक हैं जो दर्शनी हैं कई ऐसे इस्थल हैं जो दर्शनी है इसका मतलब है कि वह भी एक बेहतर प्रेटक छेत्र में परिवर्टित हो सकते हैं तो यहाँ पर सरकार यह कह रही है कि प्रेटन के नए नए अफसर और नए नए समभावनाओं को खोलना नए ने इस्थलों को सूची में लाना और नए ने इसमारकों को सूची में लाना ताकि लगभग हर एक छेत्र जो दर्शनी है जो घूमने योग है वहाँ के लोगों को इस परेटन से लाब मिल सके और फिर यहाँ पर एक बात होती है किसकी ग्रीन डेवलप्मेंट की हरत विकास की इसका मतलब यहाँ पर यह है कि ग्लोबल वार्मिंग को कम करना यह जोरी है ताकि सतत विकास हो चेके संधार्णी विकास हो चेके सस्टेमल डेवलप्मेंट हो सके यह तभी संभव है जबकि हमारी टेकनलोजी ग्रीन टेकनलोजी होगी यह ग्रीन बेस्ट टेकनलोजी होगी इसका मतलब है कि हमें जिवासम इन्दन से अपने आप को बदल कर लाना है कहाँ पर नभी करनी उर्जा सुरूत की तरफ और यहाँ पर उसे की बात हो रही है हरित विकास की अवधारना को अपनाना अब हम बात करते हैं कि आखरी व्यक्ति तक पहुझ बनाना कोई पीछे ना चोटे इसका मतलब है कि समाज के जो अंतिम व्यक्ति ह वहाँ तक हमारी सारी सुविधाओं को पहुझाना और उन व्यक्ति को उसमें शामिल भी करना दोनों चीज़ें करनी होगी मतलब यह केवल यहनी है कि आपने सुविधा वहां तक पहुँचा दी, बलकि यह भी जोर रही है कि उन सुविधाओं का उपभोग वह व्यक्ति करें अगर इसमें हम देखें तो यहां पर यह बात कही जारी है कि प्रधान मंत्री पती संविधन सील अनुसूचित जनजाती समूँ इन से समन्दित एक विकास मिस्वन की शुरुवात की जाएगे हलां कि इसकी सुरुवात पहले भी है अगर हम जनजाती मंत्राले की बात करें जो वाच्पी सरकार थे उसमें जनजाती है मंत्राले का गठन की अगया था फिर अगर हम देखें कि करनाटक की सूखा संभावी चित्र में धारनी या सुख्श्म सीचाई के लिए वित्ति साहता है अब इसका मतलब यहाँ पर यह है कि जो यहाँ चित्र है यहाँ पर सूखे के कारण दिक्कत आ रही है और वहाँ पर आजिविका की दिक्कत आ रही है उस आजिविका की दिक्कत को दूर करने के लिए जो Micro Irrigation है, Micro Irrigation का मतलब यहाँ पर है कि चाहे वो टपकल सिचाय की विदियों, चाहे स्प्रिंकल चाहे छिड़काओं की विदियों, इस तरह की सिचायी, सुक्ष्म सिचायी की विवस्था को वहाँ पर लाना, उसके अलावा, एकलब दे आदर्स आवासी विद्याल है, जिसमे की प्रावधान यह है कि जो जन जाती है, वर्ग से बच्चे हैं, उनके लिए यहाँ पर आवासी है, इसकूल की स्थापना की गई है, वहाँ पर वो पढ़ते हैं, और उसमें यहाँ पर इबात हो रही है कि 38,800 अधिक सिच्छकों की भरती की जाएगी, मतलब यहाँ पर य जब COVID महामारी आई थी, और अब सरकार यह कर रही है कि प्रधान मंतरी गरीब कल्यान अन योजना के तहत, एक वर्ष के लिए मुफ्त खाद्यान की आपूरती की जाएगी, इसका अर्थ यहाँ पर यह है कि अगले एक वर्ष के लिए इस योजना के तहत, जो भी लाभारत हैं, उनको एक रुपए भी खर्च नहीं करने हैं, सरकार से अन्यप्राप्त करने के लिए, फिर आम यहाँ देखें कि एक योजना है, भारत स्री योजना, भारत स्री योजना का उद्धिस क्या है कि एक लाख जो प्राचीन पांडुलिपी हैं, उन प्राचीन पांडुलि इनकी पहुच को आसान बना दिया जाएगा, अगर विश्यू के किसी भी कोने से, अगर कोई विडिक्ति इस प्राचीन पांडुलिपी तक अपनी पहुच को बढ़ाना चाहता है, उसे पढ़ना चाहता है, तो डिजिटली करन के माध्यम से क्या होगा, कि वह आसाली से उसको पढ़ सकता है, फिर हम बात करते हैं, परधान मंतरी आवास योजना, इसके आउट लेट में 66 परतिसत की विर्धी की गई है, मतलब यहाँ पर यहाँ है कि पहले की तुल्ला में, अब परधान मंतरी आवास योजना के अंदरगत, लोगों को जो रासिदी जाती है, है कि हमारे पास एक मास्टर सूची हो, ताकि उस मास्टर सूची की हम क्या कर सके, एक समिच्छा कर सके, तो इसके लिए एक विसेशग समीती का गठन किया जाएगा, और यह समीती उस मास्टर सूची की समिच्छा करेगी, फिर यहाँ पर, रेलवे के लिए यह क्या करें कि 2.4 लाग करोड के पूंजिगत परिवय का प्राधधान किया है यहाँ पर यह रोचक बात है कि 2013-14 कि अगर वहाँ से हम comparison करें तो यह 9 गुना ज्यादा पूंजिगत परिवय है कूंजिगत परिवय का मतलब यहाँ पर यह है कि जो royrogoy है इसमें ना केवल नई नहीं रेलबे लाइने बनेगी बलकि रेलबे का आधनिकी करन किया जाएगा उसका विद्यती करन किया जाएगा रेल के डब्बे जो बनाय जा रहे हैं उसके लिए नए इफेक्रियों के इस्थापना की जाएगी तो यह railway के दिश्टिकों से काफी महतपूर्ण है उसके अलावा 100 महतपूर्ण अब सरजना परिजनाओं की भी भाचान की गई है साथी साथ जो पहले से मौजूद हमारे पास हवाई अड़े हैं हैली पॉर्टर्स है वाटर एरोडरम है उनका पुनरधार किया जाएगा इसकी संक्या 50 से ज़्यादा है और फिर एक बात यह देखी गई है कि 30 छेत्रों में जो 9 वहन सेवा दी जाती है उसकी छमता काफी ज़्यादा है दोनु मामलों में दोनु मामलों का मतलब यहाँ पर यह है कि ना केवल व्यक्ति को एक इस्थान से दूसरे इस्थान पर ले जाने में बलकि अगर हम वस्तू को भी ढोने की बात करें तो उस मामले में भी उसकी छमता काफी ज़्यादा है और उसी छमता के दोहन करने के लिए 39 वहन को सरकारी और निजी इन दोनों भागिदारी के ज़गे उसको बढ़ाए जाएगा अब हम बात कर रहे हैं अब सनचना और उत्पादिन छमता में निवेस के संदर में इसका अगर हम देखें कि इसका उद्दिस ही किया है उद्दिस है विकास और रोजगार के अफसरों में विर्धी करें तो इसमें तीन गुना गिर्धी विये क्योंकि 2019, 2020 में यह 11 परतिसद था और हम यहाँ पर क्या देख रहे हैं यह 33 परतिसद के आसपास है तो कैपिटल इन्वेस्टमेंट जैसा कि मैंने पहले ही आपको बात की कि यह क्या करता है कि जब भी आप कैपिटल इन्वेस्टमेंट करते हैं कैपिटल एक्स्पेंडिचर करते हैं पूंजी का त्विया करते हैं तो इससे ना केवल पूंजी का सरजन होता है बलकि साथी साथ रोजगार के नए अफसरों का भी सरजन होता है उसके अलावा यहाँ पर यह बात कही जा रही है कि infrastructure में जो नीजी निवेस होती है और नीजी निवेस किये जाते हैं उससे जुड़े हुए जो लोग होते हैं उनको सूचनाय चाहिए होती है कि हम investment करें या ना करें उसमें साहता देने के साथ साथ अन्य साहता को उपलब्द कराने के लिए infrastructure finance secretariat की बात की जा रहे है फिर RIDF, Rural Infrastructure Development Fund इसका गठन किया गया है रामीन जो छेतर हैं वहाँ पर अपसर रचना के विकास के लिए ठीक उसी तरज पर यहां हम क्या देख रहे हैं UIDF मतलब Urban Infrastructure Development Fund इसकी स्थापना के द्वारा क्या किया जाएगा सुरेणी 2 और सुरेणी 3 के जो सहर हैं उसमें सहरी अपसर रचना का सुरेण किया जाएगा मतलब यहां पर यह है कि जो सहर है वो सहर की संगरचना ऐसी होनी चाहिए जो धारनी हो जो सस्टेनेवल हो मतलब यह कि जो सहर है वो नाकेवल वर्तमान में जो लोग रह रहे हैं उनकी आवसकताओं की पूरती करें उनके आपसक्ताओं का मतलब उनके पेजल की पूर्ती करें, उनके रहने के आवाज की पूर्ती करें, उनके लिए जो ट्रैफिक हैं उनकी पूर्ती करें, बलकि उसके साथ ही साथ, क्या होगा कि आगे आने वाले सब्सक्राइब जब उस शहर पे आबादी बढ़ेगी, तो उस आबादी की भी जो जरूरते होंगी, उसके लिए भी यहाँ पर अपसंचना का विकास UIDF के जरिए किया जाएगा. और एक महत्पून बात यहाँ पर यह है कि राज्य सरकार को 50 वर्सों के लिए ब्याज मुक्त रिंड देने को जारी रखा जागा. अब हम बात करते हैं कि सक्षमता को कैसे हम बात करेंगे, एफिसेंसी या कैपसिटी को कैसे बढ़ाएगे. अगर हम इसकी बात करें, तो यहाँ जनलिक किस समंदित है, सुसासन से मतलब गवर्नेंस है. अब यहाँ पर देखिए यह कि बेहतर गवर्नेंस के लिए क्या-क्या काम किया गया है. तो पहली बात है कि व्यापारिक सुगंता को बढ़ावा देने के लिए, जो कम्प्लाइंस होते हैं, वो जो 49,000 जो अनुपालन करना ही करना है, उस 49,000 से जादा अनुपालनों को कम किया गया है. मतलब यहाँ पर यह है कि जो व्यापार करने वाले जो वर्ग होते हैं, उनके लिए जो अब कम्प्लाइंस करने की सीमय वो काफी घड़ गई, नियम कानुन को जो फॉलो करने की बात होती हो काफी घड़ गई है, इससे कानुन की जटिलता जो है वो काफी कम हुए है, साथ 3400 से अधिक विधिक उपंदों को अपरात की सिरिनी से हटाए गया है, यह जो काम किया गया है, वो कम्पनी एक्ट 2013 के अंतरगत किया गया है, उसके अलावा 42 केंदरी अधिनियमों में संसोधन के लिए जन विश्वास विधियक पेस किया गया, यह दोनों चीजें किस से ज उसकार और बहतर गवर्णिंस के लिए क्या किया जा रहा है, कि जो 5G आधारित अपनी केसन है, उसको विक्सित करने के लिए उतकर्ष संस्ता में 100 प्रयोक सालाएं इस्थापित की जाएगे, साथी साथ, Artificial Intelligence के छेतर में अनुसंधान को बढ़हवा देने के लिए, राष्टी डेटा नीती के संदर्म यह बात कही जा रही है, कि जो स्टार्ट अप से जुड़े हुए लोग हैं, साथी साथ, जो एजुकेस्निस्ट हैं, उनमें नवाचार और रिसर्च को बढ़हवा देने के लिए यह राष्टी डेटा नीती लाई जा रही है, ताकि हमा इस उद्दिस के साथ इसको सरकार के द्वारा लाए जाना है, वहीं यह बात कही जा रही है, कि जो व्यक्ति के पहचान होते हैं और जो पते होते हैं, उसको अपडेट किया जाएगा, और यह कैसे संभव होगा, तो जो डीजी लॉकर है और आधार, इसके द्वारा पहचा परसासन क्या हो, वह पारदर्सी हो, साथी साथ वह परसासन जवाब दे भी हो, और उत्तगाई तपून भून का निभाए जनता के परती हैं, क्योंकि इसी से जनता का विश्वास परसासन की तरफ बढ़ता है, परसासन की और बढ़ता है, यहाँ पर यह बात हो रही है, कि नियाईक परसासन में दक्षता लाने के लिए जो E-coat या E-niयाले है उसके phase 3 को सुरू किया जाएगा साथी साथ यहाँ पर एक है विवात से विस्वास 1 विवात से विस्वास 2 अगर हम इसको संपून रूप में देखें तो यहाँ पर बात यह हो रही है कि Micro Small Medium Interprises यह ने जो Bidding की थी जो उन्होंने बोली लगाए थी COVID के समय में और माल ने कि उन्होंने जो Bidding लगाई उन्होंने रासी दी लेकिन COVID के दौरान उनके उद्योग धंदों पर असर पड़ा उनके लाब पर असर पड़ा तो यहाँ पर बात यह हो रही है कि सरकार और सरकारी उपक्रम के दौरा उनके 95% रासी को क्या कर दिया जाएगा वापस कर दिया जाएगा मतलब Micro Small Medium Interprises के दौरा जो Bidding की गई जो बोली लगाएगी उसमें से 95% जो रासी है वह इनको वापस कर दिया जाएगा इससे उनका जो वित्ती स्वास्त है वह काफी बहतर होगा इसका मतलब यहाँ पर यह है कि उनका वित्त पोस्ण होगा इससे फिर इससे ना केवल उनके दौरा जो उत्पादन की करिया कलाप है उत्पादन की परकरिया है उसमें तीजी आएगी और फिर इसका एक रिपल इफेक्ट होगा भारती अर्थिवेस्था पर और आगे हम यहां देखें तो एक बात यह कही जा रही है कि जो हमारे पास दुरलफ संसाधन है उस दुरलफ संसाधन के आवंटन के लिए जो हमारे पास चुनिंदा इसक्यूम है उनके विद्वोसन को इस अधार पर नहीं देखा जागा कि हमने उसमें कितने पैसे लगा है इस पाधार पर देखा जागा कि उसका परिणाम क्या है उसका आउटकम क्या है मतलब यहां पर यह बात कही जा रही है कि कुछ चुनिंदा इसक्यूमों के आउटकम्स पर यहां पर ज़्यादा जोर दिया जाएगा एक और भी बात कही जा रही है कि माइक्रो इसमॉल मेडियम इंटरप्राइजिस दूसरा कि जो बड़े वेवसाई हैं वो और जो ट्रस्ट है इनके जितने भी रिकॉर्ड्स वगरा होते हैं उन सारे रिकॉर्ड्स को ऑनलाइन स्टोर करने और फिर उसको साजा करने के लिए एक निकाय डिजी लॉकर को इस्थापित किया जाएगा इसका फायदा यहाँ पर यह है कि जब माइक्रो इस्मॉल मीडियम इंटरप्राइजिस और जो बड़े वेवसाई से जुड़े हुए जो कमपनिया हैं और साथी साथ जो ट्रस्ट हैं उनके जब रिकॉर्ड एक स्थान पर रहेंगे तो चाहे वो वित्ती संस्थान हो चाह तो उनके लिए इनके रिकॉर्ड को देखने में काफी आसानी होगी अब हम बात करते हैं किरसी और सहकारिता के संबंद में किरसी के संदर में जो यहाँ पर समाबेशी विकास की जो अबधाना लखी गई उसमें ये बात कही गए किरसी छेत्र को वित्त वर्ष 2022 में 186 की स्थापना की जाएगे इस किरसी वर्धक निधी की स्थापना का उद्धिस यह है कि ग्रामीन युवा जो स्टार्ट अप करना चाहते है या जो इनोवेशन करना चाहते है एग्री टिक सेक्टर में उनके लिए जो वित्ति की विवस्ता है वो वित्ति की विवस्ता की लावा बागवानी फसलों की गुणवत्ता को सुधारने के लिए आत्म निर्फर बागवानी स्वक्ष पौध कारिक्रम को भी लाने की बात हो रही है। जो भंडारन छमता है जो प्रोक्यूर्मेंट कैपसिटी है उसमें बढ़ोत्री की बात की जा रही है वो भी कैसे वो डिसेंटलाइजेशन के द्वारत की जाएगी। वह उत्पादन बरबाद होता है। वह है मोटे अनाज के संदर में, मतलब मिलिट के संदर में और उसके लिए जो नाम दिया गया है, वो नाम क्या दिया गया है, स्री अन है, बजट में यह बात कही गई है कि स्री अन या मोटे अनाज या मिलिट के मामले में भारत को एक वैस्विक हब के रूप में रखना है, म फसलों के उत्पादन के मामले में भारत की छमता और ज्यादा बड़े क्योंकि हमें ये पता है कि अगर हम मिलेट्स की बात करें तो वैसुई किस तर पर हम सबसे बड़े उत्पादक हैं और दूसरे सबसे बड़े निर्यातक हैं इसका मतलब हमारी छंता इसके मामले में काफी अच्छी है अगर हम बात करते हैं स्वास्त के संदर में जो समाविसी विकास की ही अंतरगत आता है तो वित्त वर्स 2023 में मतलब मौजदा वित्ती वर्स में GDP का 2.1% स्वास्त के छेतर में खर्च किया गया है यहाँ पर बजट में यह बात कही गई है कि सिकल सेल एनीमिया उनमुलन मिसन की सुरवात की जाएगी और इसका लक्ष है कि 2047 तक मतलब अमरित काल के यह जो अंतिम वर्स है इसमें एनीमिया का उनमुलन किया जाएगा यह लक्ष रखा गया उसके अलावा 163, 157 नर्सिंग कॉलेजों की भी स्थापना की बात हो रही है साथी साथ सरकारी और नीजी दोनों सेयुक्त चेकिस्टा अनसंधान को प्रोसान दिया जागा कहाँ पर चुने हुए ICMR के लैब में उसके अलावा फर्मस्टिकल्स के छेतर में या दवाई निर्मान के छेतर में भारत की आत्निर्वरता को बढ़ाने के लिए फर्मस्टिकल्स अनसंधान को बढ़ावा देने के लिए नए कारिक्यम के सुरुवात की बात की गई है अब हम बात करते हैं हरित विकास की, अगर हम हरित विकास की बात करें, तो जलवायो समंधी जो लच्छ हैं, उसको काप्ट करने की और हमें और अगरसर होना है, उस दिसा में कारिक करते हुए यह बात कही गई है, कि एक व्यक्ति के स्थर पर, कंपनी के स्थर पर और इस्था प्रश्ता की जरुरत को हरित रिन कारिकरम के द्वारा पूरा किया जाएगा और इसके शुरुवात की घोसना सरकारने की है। उसके अलावा PM परणाम की घुसना की गई, मतलब ये कि पृत्वी माता पुर्जा के उर्वरक के वैकल्पिक सुरोतों का प्रयोग करें, मतलब राशानिक उर्वरक पर अपनी निर्वरक्ता को धीरे-धीरे कम करें, ताकि जो मिट्टी की उर्वरक्ता है वह बनी रहे और समय के सासथ उसमें वृद्धी हो, साथी साथ, गोवर्धन योजना के तहत, पांसों ने अवसिष्ट से आमदनी सेंत्रों को इस्थापित किया जाएगा, इसका उद्धिस यहाँ पर यह है कि जो अवसिष्ट पदार्थ होते हैं, उस अवसिष्ट पदार्थ का भी उप्योग, एक चक्री अर्थ रिवस्था के अंदरगत किया जाना चाहिए, और वह भी एक आमदनी का सुरोध होना चाहिए, साथी साथ मिस्टी, मिस्टी का मतलब यहाँ पर यह है कि तटी प्रयावास और ठोस आमदनी के लिए मैंग्रोब पहल, तो इस मिस्टी के तटी रेखा पर मैंग्रोब पौधार उपन की सुरुवात की खुशना इस बजट में की गई है, अब हमें यह पता है कि देस में 75 70 रामसर साइट हैं, तो उसे देखते हैं यहाँ पर यह बात कहें गई है कि जो हमारे पास आर्द्र भूमी है, उस वेटलेंड यह आर्द्र भूमी के आप्टिमम यूटिलाइजिशन को बढ़ावा देने के अगले तीन वर्सों में अमरित धरोहर को लागू किया जाएग मत इस अमरित काल के दोरान जो यूवा सकती है, वो एक अमरित पीड़ी है और इसे क्या किया जाए, उसे इंपावर्ड किया जाए, उसे ससक्त किया जाए, इसके लिए प्रधान मंतरी कौसल विकास योजना 4-0 को चलाने की बात कहीं गई है, अब इसका मतलब यहाँ पर य जैसे कोडिंग, आर्टिफिसल इंटेलिजेंस, रोबोटिक्स, मेकाट्रोनिक्स, 3-D प्रिंटिंग, ड्रोन, आदी जैसे विसे का भी परसिक्षन, अब प्रधान मंतरी को असल विकास योजना 4.0 के अमतर कर दिया जाएगा, साथी साथ एक प्रेटफॉर्म की बनाने की जिस कुसलता के साथ, उसी आधार पर युवाओं को कुसलता परदान करना और साथी साथ, उनको उस प्लेटफॉर्म पर लेकर आना, और फिर इस प्लेटफॉर्म से जो भी इंडेशलिस्ट हैं, मैक्रो, इस्मॉल, मीडियम इंटेप्राइजेंस हैं, उनको भी जोड़ना जहां उद्दे से स्किल इंडेट डिजिटल प्लेटफॉर्म का, फिर अगर हम आगे देखें, तो तीन साल में 47 लाख युवाओं को स्टेपेंट दिया जाएगा, मत्तब इनको परसिक्षन भी दिया जाएगा, और परसिक्षन के दौरान इनकी वित्ती मदद भी की जाए कि इन 50 चुने हुए प्रेटन इस्थनों के आस पास के जो युवा हैं, उन्हें नए नए रोजगार के अफसर मिलेंगे, साथ ही साथ, हर एक राज्जी की जो राजधानी है, वहाँ पर यूनिटी मॉल की स्थापना की बात की गए है, उस मॉल में कौन से उत्पाद बेच जाएगा और अन्हे हस्त सिल्फ उत्पादों की बिकरी को बढ़ावा दिया जाएगा, किसके अंतरगत? यूनिटी मॉल के अंतरगत, अब हम बात करते हैं वित्ती छेतर की, वित्ती छेतर के अंतरगत, सरकार ने जो जो प्रस्ताव दिया है, इस बजट में, बजट 2023 में, अगर उस पर हम देखें, तो एक यहाँ पर बात हो रहे हैं कि राष्टी वित्ती सूचना रजिस्ट्री की स्थापना, सरकार का यह कहना है कि हम एक ऐसे राष्टी वित्ती सूचना रजिस्ट्री की स्थापना करेंगे, जिसका उद्दिस यह होगा, कि जो रिन है, वह रि स्थिर्टा की सुनीश्चित्ता बनी रहे ह। इसके लिए जवरी है कि संपुन्ट देश में जो वित्ती सूचना है वो वित्ती सूचना एक जगा पर केंदरित हूँ। साथी साथ केंदरिय डेटा प्रोसेसिंग केंदर की स्थापना करने की बात की जा रही है। और यह जो केंद्री डेटा प्रोसेसिंग सेंटर है, वो किस से समंदित है, वो समंदित है, कंपनी अधिनियम के अधरगर, जो कंपनिया हैं, उनसे समंदित है, ताकि इनके त्वरित रिस्पॉंस उनके द्वारा किया जा सके, इससे उनकी जो अपनी administrative working style है, परसासनी कारेप prices के लिए credit guarantee की बात की गई है, जो corpus है, जो fund है, उसमें 9000 क्रोड रुपए जोड़कर, एक नवीन यूजना को चलानी की बात, एक अप्रेल 2023 से की जाएगी, या बात बजट में की गई है, फिर हम देखें, महिला सम्मान बचत पत्र, यह एक कालिक यूजना है, इसके अंत या खाता महिला, या तो खुद अपने नाम पर, या अपनी बच्ची के नाम पर खोल सकते हैं, और इसमें आंसिक आहरण, मतलब यह है कि इस दो साल की अबधी में अगर वो राशी निकालना चाहती है, तो एक रासी, मतलब एक निश्चित रासी निकाल सकती है, उससे ज्य लाक रुपए थी, उसको बढ़ा कर कितना कर दिया गया, तीस लाक रुपए कर दिया गया, और अगर हम बात करें यहाँ पर, आई एफ, एस सी की, मतलब इंटरनेशनल फाइनिसिल सर्विस सेंटर्स की बात करें, तो इसमें जादा से जादा व्यावसाई गतिविधी बढ कार ने मौझुदा जो बजट है, उसमें परस्ताव रखा है, अब हम बात करते हैं, राज कोसी प्रवंधन की, फिसकल मेनेजमेंट की, इसके अंतर कर देखें, जैसा कि हमने पहले क्या देखा, कि राज्यों को 50 साल के लिए, ब्याज मुक्त रिन देने की बात करेंगी है, यहां में यह बात ध्यान रखनी होगी, कि यह जो यूजना है, उसे एक साल के लिए बढ़ाये गया, मतलब यहां पर यह है, कि अगले साल तक के लिए ही, जो राज्य है, वह केंदर से 50 साल के लिए रिन ले सकेंगे, जिस पर कि किसी परकार का कोई व्याज नहीं देना लेकिन उसका एक छोटा हिस्सा, केंदर सरकार के द्वारा, जो सर्ते रखी गई है, उस पर खर्च करना पड़ेगा, और यह सर्ते ऐसी है, जैसे कि अभी हमने यहां पर क्या देखा, यूनिटी मॉल, यूनिटी मॉल की स्थापना पर इस रिल का एक भाग खर्च करना पड साथी साथ यहां पर यह बात कही गई है, कि जो राज्य है, आखिर उनका राजकोसी घाटा कितना होना चाहिए, तो केंद सरकार ने बात कहिए, कि हर राज्य की जो अपनी GDP है, जिसे यहां पर कहा गया है, ग्रॉस, स्टेट, डॉमेस्टिक, प्रॉडक्ट, तो इसका कितन इसका 3,5%, यह राजकोसी घाटा हो सकता है, इसका स्टेट का, लेकिन इसमें दी एक सर्थ, सर्थ यहां पर यह है, कि इस साथे 3,5% का 0.5, यह करना पड़ेगा खर्च विती छेतर में सुधार पर, स्टेट को, और 2022-23 में एन सरकार के, अगर राजकोसी घाटे की बात करें तो उसके अनुमान में संसोधन किया गया है, और यह संसोधन कितना है, 6,9% कि उसके आगे वितीवल, मतलब 2023-24 बजट के लिए अनुमान कितना रखा गया है, 5,9% यह एक बजटी अनुमान है, और फिर 2025-26 तक इसको 4,5% से कम करने का लच्छ है, यह यह दरसाता है कि राज व्यक्तिकत आयकर की, तो इस व्यक्तिकत आयकर के यहां पर हम क्या देख रहे हैं, कि नए व्यक्तिकत आयकर की कर पढ़नाली में यहां पर बदलाव किया गया है, ऐसे तो जो कर स्लैब की सीमा तो उसको घटा कर क्या कर दिया गया है, और जो कर छूट सीमा है, उसको भी ब पर जो कर की दर है वो दस परतीसात है इसी तरह 9 से 12 पर 15 पर 15 पर 20 पर 30 पर 30 पर 30 पर 30 है एक चीज हमें यहाँ पर याद रखने की कि उच्छ अधिवार दर मतलब यहाँ पर सरचार्ज की बात हो रही है जो पहले 37 परतीसात था 37 परसेंट था वो घटकर कितने पर आ गया है 25 पर 30 पर आ गया है अब यह जो नई व्यवस्था है इस नई व्यवस्था से अर्थसास्त्रियों का यह मानना है कि पहले की तुलना में जो आय कर दाता है उनके पास बचत की संभावना ज़्यादा हो जाती है और अगर यह बचत होती है यह बचत में से बाजार में एक पैदा होती है, ऐसा अर्शास्त्रियों का कहना है अगर और पर्टक्ष कर प्रस्ताओं की बात करें और अगर हम उसे संपून रूप में देखें तो कस्टम डुटी की अगर हम बात करते हैं सीमा सुल की बात करते हैं तो यहां पर लगभग यह देखा जा रहा है कि रॉव मेटरियल यानि की कच्छे माल उस पर कस्टम डुटी को घटाए गया है इसका मतलब यहां पर यह कि हमारे यहां के जो घरेलू उद्योग हैं उनको पाहले की तुना में जो कच्छे माल हैं वह कम दरपर प्राप्त होंगे उस पर उनकी लागत कम आएगी या आर्थिक क्रिया कलाप में तेजी लाने के लिए काफी लाबदायक हो सकता है और यह होता भी है अब हम बात करते हैं कर प्राप्तियों में दुजाल से जैसा कि आप यहां पर देख रहे हैं स्क्रीन पर तो सकल कर राजस सकल कर राजस का मतलब यहां पर यह है कि हम डिरेक्ट टेक्स की बात कर रहे हैं और इंडिरेक्ट टेक्स की बात कर रहे हैं उसमें अगर हम यहां पर देखें तो 2021-22 में 11.254 और 2022-23 में जो संसोधित अनौन लगा गए उसमें कितना देख रहे हैं? 11-11-1 और 2023-2024 में अगर हम देखें तो यह भी कितना पर है? 11-11-1 है. एक बात हमें याद रखनी पड़ेगी, जो यह गराब दिखारा सकर कर राजसुका, उसमें अगर आप यह देख रहे हैं कि 2022-2023 में भी 11-11-1 और आगे जो वित्तिवर से उस उसमें भी 11-11-1 तो इसका मतलब क्या हम मानें कि क्या आर्थिक किर्याकलाप में सुधार नहीं हो रहे हैं? बेसक सुधार हो रहा है, हमें यह बात याद रखनी है कि परतिस्वत के मामले में भले ही हमें समान दिख रहा हो, लेकिन जब जब यह संख्यात्मक मान होगा, तो 2022-23 की तुनला में 2023-24 में GDP वो ज़्यादा प्राप्त होगी, इसलिए यह परतिस्वत के रूप में भले ही हमें समान दिख रहा है, लेकिन संख्यात्मक रूप में यह हमें ज़्यादा दिखेगा, उसके अलावा अगर हम परत्यक्च कर और परत्यक्च कर की बात करें, तो उसमें भी हमें क्या दिखने को मिल रहा है कि 2022-23 में परत्यक्च कर 6-10 और 5-10 एक परतिस्वत है GDP का, और परत्यक्च करके मामले यहाँ पर क्या दिख रहा है, कि 6-10 और 5-10 एक परतिस्वत है, इसलिए चुकि यह दोनों एक ही है, इसलिए हमें 11-10 एक परतिस्वत है, तो परतिसत के रूप में यह हमें समान देख रहे हैं, लेकिन संख्यात्मक रूप में यह हमें साब जादा होगा, इसका मतलब यह है कि हमारी जो अर्थवियोस था है, वो अल्रेडी रीकवर्ड हो चुकी है और हम बात कर रहे हैं अब उसे आगे की जैसा कि आर्थिक की बात हो रहे है, तो यहाँ पर हम देखते हैं, 2021-22, 6.4, हम 2022-23 के संसोधी तन्मान की बात कर रहे हैं, वह कितना है, 6.4 और 2023-24 में कितने की बात हो रहे है, 5.0, इसका मतलब यह है कि जो घाटे की परविर्टी वह क्या हो रही है, वह घट रही है, इसका मतलब राजकोशी समेकन की इस्तिदी की तरफ हम बढ़ रहे हैं साथी साथ यही परविर्थी हमें किसमें दीख रही है revenue deficit में भी दीख रही है जो 4.1 एक से 2.9 पर जा रहा है वह प्रात्मी घाटे में हम क्या देख रहे है कि 2022 थेसमें जो संसोधीत अनुमान है वह कितने का है वह 3.7 जबकि 2023 थेसमें जो अनुमान है वह कितने पर है वह 2.3 पर है साथी साथ अगर हम प्रभावी राजस्व घाटे की बात करें effective revenue deficit की बात करें तो 2022 थेसमें यह 2.9 संसोधीत अनुमान है जबकि बजट अनुमान 2023 थेसमें कितना हुआ अब हम बात करते हैं कि केंद्रिय राजस्व और व्यकी मतलब ये कि रुपया अगर आता है अगर एक रुपया आता है तो उसमें किसका कितना अंस होता है और अगर रुपया एक रुपया खर्च होता है तो फिर उसमें कितना किसका अंस होता है तो सामने स्क्रीन पर हम साप रूप से देख रहे हैं कि जो रूपया आ रहा है उसमें सबसे जादा भागीदारी किसकी है उधार और अन्य देताओं की वह कितना है 34 पैसे वही अगर हम आगे बढ़ते हो तो फिर हम क्या देखने हैं GST और अन्य कर से कितना है 17 पैसे फिर नि प्रिमा सुल्क और फिर रिन भिन पूंजी प्राप्तिया वही अगर रुपय के हम जाने की बात करें तो फिर कहां सबसे ज़्यादा खर्च होता है तो हम यहाँ पर क्या देख रहा है कि जो ब्याज अदाईगी है उस पर ज़्यादा खर्च हो रहा है वह कितना है वह 20 पै पैसे और वित्य आयोगर अन्य अंतरन नौ पैसे यह दोनों क्या देख रहे हैं यह बराबर है फिर खर्च हो रहा है डिफेंस पर 8 पैसे और अन्य वे 8 पैसे यह दोनों बराबर है उसके बाद आर्थिक सहायता 7 पैसे और अंति में पेंसन 4 पैसे यह है कि अगर एक 2014 से लेकर अब तक क्या उपलब्धियां रही है जरा इस पर गोर से देखते हैं जो डेटा दिया गया है उसके अनुसार पिछले नौ साल में एक सबसे बड़ी उपलब्धिय हमारी यह रही है कि भारत जो दुनिया की दसवी सबसे बड़ी अर्थविस्था थी अब वह करोर लोगों को फायदा मिला है उनको घरेलु सोचा लेका उनके लिए निर्मान किया गया है आगे फिर उज़वाय योजना की अंतरगत जो LPG कनेक्शन मिला है वो लगपक 10 करोड लोगों को मिला है उसके अलावा जो वैक्सिनेशन है उस वैक्सिनेशन के टर्म में अगर हम देखें तो 102 करोड लोगों को कोविड पीका करन का लाभ मिला है और फिर पीम जन्धन योजना के अंतरगत 47.8 मतलब 48 करोड लोगों के बैंक के खाते खुले हैं और पीम सुरक्षा बीमा और पीम जीवन जोती योजना जिसे जो समाजिक सुरक्षा है उसका फाइदा लग जन्धन चलाएगे पीम किसान सम्मान निथी उसके अंतरगत 12 करोड से अधिक किसानों को फाइदा मिला है और दो दस्वन दो लाग करोड रुपए का नगध स्थान अंतरण हुआ है साथी साथ एक और महत्कुन बात यहां पर यह बात कही जा रही है कि पिछले 9 साल में अ परजट 2000-23-24 के अंतरगर जो प्रमुक बिंदू थे उस पर हमने एक नज़र डाली है इसके साथ ही इस वीडियो को हम यही समात्ति करते हैं आसा है कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा आप हमारी वीडियो को लाइक करें जदद जदद शेयर करें इसके साथ ही आप स आपको सब्सक्राव मों है खाली है और जाना इस हाणतिकर सब्सक्राबर जो स्क्राव करें बा